आपका स्वागत है संगीत के साथ में और एक संगीत है जो हमारे भीतर बजता रहता है Bharat का होने के नाते और वो संगीत जुड़ा हुआ है Ram जी के नाम से। तो Ram Ram के साथ आपका स्वागत है राजेंद्र जी।
जय श्री Ram.
जय श्री Ram. अ, राजनीति और Ram जी, इस विषय को लेकर हम चर्चा करेंगे और चर्चा शुरू करने से पहले मैं आपके साथ धन्यवाद देना चाहता हूँ हमारे दर्शकों का, जिन्होंने हमारा उत्साह बढ़ाया है। तो देखिए, तरह-तरह की बातें की जाती हैं, उसमें से हम बोलचाल में कहते हैं भाई गप मार रहे हैं, तो गप मारने में कुछ बातें ऐसी निकल कर आती हैं, जैसे कि आप समुद्र मंथन करते हैं ना, तो उसमें से कभी हीरे जवाहरात भी निकल जाते हैं। तो राजेंद्र जी, आपके साथ मुझे लगता है ऐसे चमकते हुए कुछ नई दृष्टि के हीरे जवाहरात निकल रहे हैं जो हमारे दर्शकों को पसंद आ रहे हैं। तो आपको मैं इसके लिए धन्यवाद करते हुए स्वागत आपका Ram जी का नाम लेके। और Bharat की राजनीति में जब हम Ram जी का स्मरण करते हैं तो मुझे गणेश जी का भी स्मरण करने की अनुमति आपसे लेते हुए, देखिए जो स्वतंत्रता आंदोलन है उसमें हम गणेश जी और किस प्रकार से उनके समुद्र में प्रवाह को लेकर एक जागृति हुई थी, तो वहीं गांधी जी के आश्रम में भी Ram जी का नाम जो था वो ऊर्जान्वित करता रहा है सबको। आप बताएं कैसे आस्था के साथ में और एक नई चेतना के साथ में ये जो Ram जी का नाम है वो जब Bharat की तरफ आप देखते हैं तो आपको दिखाई देता है।
तो आप देखिए कि अगर हम भारतीय संस्कृति देखें तो अगर राजा का नाम सुने तो राजा Ram से बड़े कोई राजा नहीं हुए।
जी।
तो सारी राजनीति जो है वो Ram से प्रभावित होनी चाहिए। तो अगर राजनीति में Ram नहीं है भारतीय संस्कृति में, तो आत्मा के बिना शरीर है। तो Ram तो सबसे जो हम कहना चाहिए कि आदर्श राजा हुए, जिन्होंने एक धोबी के कहने पर कि कुछ गलत प्रजा समझ रही है, अपने पत्नी को वनवास भेज दिया। जो आज कई लोगों को जो फेमिनिस्ट हैं उनको बहुत उसमें बुरा लगता होगा, लेकिन अगर उसको एक राजा के दृष्टि से देखा जाए, क्योंकि जब Ram उनको वनवास भेजते हैं तो एक पति पत्नी को वनवास नहीं भेज रहा है, एक राजा अपना धर्म पूरा कर रहा है। जैसे आज के संदर्भ में देख लें, अगर मोदी जी ने अपनी पत्नी को छोड़ दिया
<laughs>
तो लोग कहने में कहते हैं कि परिवार नहीं रखा, लेकिन उन्होंने एक छोटे परिवार छोटे बड़े परिवार का ध्यान दिया। तब कहने में कह सकते हैं कि पत्नी के साथ में उन्होंने बहुत ही अन्याय किया, कह सकते हैं। लेकिन हमारे यहाँ पर एक आ, कहते हैं कि व्यक्ति के स्वार्थ से बड़ा परिवार का स्वार्थ होता है, परिवार के स्वार्थ से बड़ा समाज का स्वार्थ होता है, समाज के से बड़ा राष्ट्र का स्वार्थ होता है, और राष्ट्र से भी बड़ा स्वार्थ सर्वधर्म राष्ट्र का जो पृथ्वी है, जो प्रकृति है, उसका स्वार्थ होता है। तो व्यक्ति अपने स्वार्थ को परिवार के लिए छोड़ सकता है, परिवार अपना स्वार्थ समाज के लिए छोड़ सकता है और छोड़ना चाहिए। तो उस दृष्टि से अगर राजा Ram को देखा जाए तो उन्होंने राज्य में रहते हुए, राजा रहते हुए अपने किसी भी स्वार्थ को उन्होंने आड़े नहीं आने दिया। तो मैं तो सोचता हूं अशोक जी की बिना Ram के राजनीति, और जब हम Ram कहते हैं तो राजधर्म कहना चाहिए, राष्ट्र धर्म कहना चाहिए। हमारे लिए जो धर्म है, तो हमने पहले भी बात कर चुके हैं, वो इंग्लिश का रिलीजन शब्द नहीं है। अगर कुछ नजदीक में आए तो हम ड्यूटी कह सकते हैं, कर्तव्य, उनको जो ड्यूटी कहते हैं हम कहते हैं, क्योंकि और हम ड्यूटी भी नहीं कहते हैं एक्चुअली सही मायने में तो कर्तव्य भी उस धर्म को नहीं मानते हम, क्योंकि कर्तव्य में आ जाता है कि आपके पास में कुछ चॉइस है, आप कर्तव्य का पालन करें या नहीं करें। जब अग्नि का धर्म कहते हैं कि जलाना है, तो अग्नि के पास में कोई चॉइस नहीं है, उसका धर्म जलाना है तो जलाएगी जलाएगी, चाहे कुछ भी उसके अंदर आ जाए। गर्मी देना उसका धर्म है तो जलाएगी जलाएगी।
अब जी, जी, अब इतनी अच्छी बात आप कर रहे हैं, तो हम राजनीति की तरफ जाने से पहले थोड़ी इस बात को समझने का प्रयास करें आपके साथ बैठ के। तो मनुष्य का धर्म क्या है, उस बात को जब आप भारतीय दृष्टि से समझने का प्रयास करते हैं तो उसके आचरण में यदि उसने अपने धर्म को समझा है तो वो आएगा, वो उसमें से खिलेगा, उसकी जो सौरभ है वो उसके माध्यम से प्रकट होगी। ये थोड़ी काव्यात्मक बात लेके मैं सीधा सीधा जहां पर आपने बात को पहुंचाया है, जैसे अग्नि का धर्म है जलाना, वैसे मनुष्य का जो भी धर्म है और एक शासक का, चाहे वो प्रजातांत्रिक ढंग से आया हो या वो पैतृक परंपरा से राजा बना हो, उसका भी एक धर्म है। तो Ram जी का स्मरण करते हुए जब आप राजधर्म के बारे में सोचना शुरू करते हैं, और आपने ये भी बहुत बार, मैंने भी, हम सबने सुना है, Ram राज्य जो है उसको सर्वश्रेष्ठ माना जाता रहा, तो उसके क्या कारण रहे हैं आपकी दृष्टि में?
क्या है कि <clears throat> राजा का जो कर्तव्य है वो हमारे यहाँ कहते हैं प्रजा का पालन, पोषण, प्रजा के साथ प्रजा का न्याय और प्रजा की रक्षा। तो जब हम प्रजा की रक्षा कहते हैं तो दुश्मनों से, प्रजा की रक्षा कहते हैं तो प्रकृति के जो आ, कई बार रूप ऐसे दिखाई देते हैं जहाँ अधिक वर्षा या बिल्कुल वर्षा नहीं होना या बाढ़ होना या भूकंप आना, उससे उसकी रक्षा, उसमें उसकी सहायता और उसकी हर तरह से उसकी रक्षा ताकि वो अपने धर्म का पालन कर सके। तो प्रजा में एक सैनिक अपने सैनिक धर्म का पालन कर सके, प्रजा में एक पिता अपने पिता धर्म का पालन कर सके, अपने बच्चों का पालन पोषण कर सके, पत्नी अपने पत्नी धर्म का पालन कर सके, माँ एक माँ के धर्म का पालन कर सके, उन सबके धर्मों का पालन बराबर हो सके, उसकी सुव्यवस्था करना ये राजा का धर्म है। तो Ram जो हैं वो उसके लिए माने जाते हैं कि उन्होंने ये सब कुछ अपने में देखा और न्याय के प्रतीक माने जाते हैं। कभी उन्होंने किसी के साथ अन्याय नहीं होने दिया। तो जो न्याय शासन प्रणाली और वो जो न्याय शासन प्रणाली है वो राजा ने कहा ऐसा नहीं है। उसके लिए अगर हम उस समाज को देखें जिस समाज में Ram हुए, जिसे हम हमारे हिंदू समाज में हम कहते हैं कि वो जो समय था जब हम वर्ण व्यवस्था पूर्ण तरह लक्षित थी। आप देखें कि वहां पर जब विश्वामित्र आते हैं, वशिष्ठ ऋषि आते हैं, तो दशरथ रा, राजा जो है वो भी Ram के पिता, वो भी उनके चरणों का पखार करते हैं। और वो जब कहते हैं कि हमारी रक्षा के लिए अपने पुत्र को भेजो, तो भेजने में मना नहीं करते हैं वो, और जबकि पुत्र बिल्कुल बालक रूप में उस समय तो। और ये बहुत सोचने की बात है कि देखिए वो धर्म का कैसे पालन हो रहा है वहां पर। वो विश्वामित्र, वो वशिष्ठ जो सारे राजकुमारों को शस्त्र विद्या सिखा रहे हैं, जिनके पास में ब्रह्मास्त्र जैसे अस्त्र शस्त्र हैं, जो सारे अस्त्र शस्त्र देते हैं, वो स्वयं अपनी रक्षा नहीं कर रहे हैं। वो राजा को बोल रहे हैं कि तुम हमारी रक्षा करो, क्योंकि उनका धर्म जो है वो रक्षा करना नहीं है, राजा का धर्म रक्षा करना है। उस धर्म का पालन करने के लिए दशरथ जो हैं वो अपने बालक Ram को उनके साथ भेज देते हैं। तो जो हम
जी जी।
हाँ हाँ।
किसका क्या धर्म है वो उसका पालन करे, इसके लिए ये समझ भी होनी चाहिए कि उसका धर्म क्या है। और जब हम Ram राज्य की बात करते हैं तो उसके आधार पर जब हम प्रजातांत्रिक शासन प्रणाली में प्रवेश कर जाते हैं तो भी कुछ बातें ऐसी हैं जो संकेत रूप में जो शासन कर रहा है उसकी तरफ उसको दिशा देने के लिए उसके सामने आती। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि वो प्रजातांत्रिक प्रणाली नहीं थी, पर जितना अधिक एक जनता की भावना की तरफ Ram जी ने ध्यान दिया, यहाँ तक कि उनकी जो आरटीआई वगैरह नहीं थी, वो खुद भ्रमण करके देखते थे कि जनता क्या सोच रही है। और जब वो सीता मैया के साथ पुनः लौट कर आए, और वो जो आप सब जानते हैं, वो धोबी के द्वारा ऐसा वचन कहा गया कि मैं Ram नहीं हूं, जो तुम अगर इस प्रकार पर पुरुष के पास जाके आई तो भी मैं तुमको प्रणाम, यानी उसने कहीं ना कहीं एक प्रश्न चिन्ह लगा दिया था, तो फिर उन्होंने उनको वनवास दे दिया। अब ये वाला जो प्रसंग है, इसके कई प्रकार के इंटरप्रिटेशन होते हैं, लेकिन अभी मैं चूंकि राजनीति की दृष्टि से देख रहा हूं, तो एक जो एक संवेदनशील शासक का एक उत्तरदायित्व पूर्ण भाव होता है, आंसरेबिलिटी जिसे हम कहें, वो इसमें दिखाई देती है। उसको आप प्रजातांत्रिक Bharat में कैसे देखते हैं?
अब सपोज करिए कि Ram ने ये नहीं किया होता, उन्होंने निर्णय लिया सीता को भेजने का, सपोज करिए नहीं किया होता, तो हर समाज में हर व्यक्ति की पत्नी तो सीता नहीं है, ठीक है। अगर कोई और स्त्री किसी पर पुरुष के पास जाकर एक दिन रह के आ जाती और उनका पति उनको कहता कि नहीं मैं तुम्हें नहीं रखूंगा या तुमसे मैं संबंध विच्छेद करना चाहता हूं, इस पर, और लेकर के अगर वो Ram के दरबार में आता तो वो पत्नी क्या कहती कि आपने सीता मैया को तो नहीं छोड़ा, तो आप मेरे को ऐसी सजा कैसे दे सकते हैं? आप मेरी बात समझ रहे हैं? लोग ये देखते उन्होंने क्या किया, लोग ये नहीं देखते कि अगर वो नहीं करते तो क्या होता प्रजा में। एक मापदंड बन जाता कि पत्नी अगर परपुरुष के वहां पर रहे और फिर आए तो वो क्या होना चाहिए। तो इसलिए वो जो एक राजधर्म का जो पालन उन्होंने किया, उनको बड़ा दुख हुआ।
अभी हम जी।
ऐसा नहीं कि वो दुखी नहीं थे, वो बहुत दुखी थे। उन्होंने कोई दूसरी दूसरी शादी नहीं की, दूसरा विवाह नहीं किया। लक्ष्मण को भेजते हैं, एक ऋषि के आश्रम में भेजते हैं, वो भी वि, वि, विरो, उसमें वियोग में होती, ये भी वियोग में होते हैं। बच्चों को देख नहीं पा रहे, बच्चे अलग से उनके बड़े हो रहे हैं, पर उन्होंने वो राजधर्म का पालन किया, क्योंकि अगर वो नहीं करते तो उनके लिए राज्य चलाना एक मुश्किल, एक अलग से मापदंड हो जाता।
इस बात को लेते हुए अब Ram जी की तरफ और राजनीति के संदर्भ को लेके चलते हैं, तो Bharat की स्वतंत्रता से पहले जिस प्रकार से Ram जी के प्रति निष्ठा गांधी जी के मन में भी रही और जो रघुपति राघव राजा Ram पतित पावन सीताराम, वो उनके आश्रम में नित्य उसका गान भी करते रहे थे। तो आप बताएं किस प्रकार से राष्ट्रीय चेतना को जागृत करने की दृष्टि से जो Ram जी का नाम है, वैसे भी जब संबोधन आप देखते हैं Bharat के किसी भी हिस्से में तो Ram Ram कहकर संबोधन किया जाता है और प्रारंभ से लेके इसका स्मरण हम सबको रहता है जब अंतिम यात्रा को लेने के लिए अपने कांधे पर सवार करके जाते हैं, तो भी Ram नाम सत्य है, इसका उच्चारण किया जाता है। इस बात को लेते हुए गांधी जी के लिए जो Ram का स्वरूप रहा था, वो आ, क्या उस पर भी प्रश्न चिन्ह लगाए जा रहे हैं क्या?
नहीं, अब ये देखिए गांधी जी की जब बात सोचें तो गांधी राजनीति में थे,
जी। हाँ।
इसमें तो कोई नकार नहीं सकता, ठीक है।
जी।
वो Ram को जब कहते हैं रघुपति राघव राजा Ram कहते हैं, गाते हैं, तो आपने उसमें सोचिए जरा कि वो Ram को क्यों लाते हैं।
जी। हाँ। जी।
उनका आगे का वाक्य क्या है? पतित पावन सीताराम।
जी।
और उस समय की सबसे बड़ी तकलीफ क्या थी? हमारा वो समाज, शूद्र समाज, जिसको कि समाज में स्थान नहीं मिल रहा था, जो कई सैकड़ों वर्षों से दबाया जा रहा था, ऑप्रेस्ड हो रहा था। तो Ram को क्या बोल रहे हैं? पतित पावन।
जी।
तो समाज में क्या कह रहे हैं कि Ram भी जो है वो भी पतित पावन है, पतित का पावन करने वाले हैं, उनको ऊपर उठाने वाले हैं। तो वो समाज को एक दिशा दे रहे हैं, क्योंकि Ram में, में श्रद्धा है पूरे समाज की, इसलिए वो एक दिशा दे रहे हैं सारे समाज को, ब्राह्मणों को, क्षत्रियों को, सारे वर्णों को, कि जो पतित है वो Ram जी को प्यारे हैं।
जी।
तो अगर आप Ram में श्रद्धा रखते हैं तो उनको ऊपर उठाइए, उनका उत्थान कीजिए।
जी।
और उनकी सारी जो राजनीति है अंग्रेजों के सामने एक अलग, लेकिन समाज में जो उनकी राजनीति है, जो अंबेडकर को, को उनका उनका सहयोग देना है, जो शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के लिए एक रिजर्वेशन की बात है, जो उन्होंने शूद्र समाज को ऊपर लाने के लिए जो उन्होंने कोशिश की और साथ में उनको समाज में स्थान दिलाया, जो उनका स्थान है ही, वो स्थान को वापस उनको उनको दिलाया।
जी।
तो वो इसलिए वो Ram को यूज कर रहे हैं।
अच्छा जी।
पतित पावन राजा Ram. तो Ram राजा कौन से Ram राजा हैं?
हुँ, हुँ।
जो पतितों का पावन करते हैं वो राजा Ram है। तो अगर आज के जो राजनीति में अगर राजा जो पतित है, जो जिसे हम कहते हैं कि लास्ट मैन डिलीवरी, जो लास्ट मैन है, अंत्योदय योजना जिससे जिससे आई है, अगर उनका हमने ध्यान नहीं रखा तो हम राजा क्या के हैं?
अंत्योदय योजना जी।
तो राजा होने का अर्थ ये है।
अब इसमें मैं अब अब इसमें मैं थोड़ा-सा ट्विस्ट जो है, अब देखिए ये था मूल जो रघुपति राघव राजाराम, पतित पावन सीताराम, सीताराम सीताराम, भज प्यारे तू सीताराम, ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, सबको सन्मति दे भगवान। अब ऐसा कहते हैं जो मूल था उसमें ऐसा था, सुंदर विग्रह मेघ श्याम, गंगा तुलसी शालग्राम, भद्रगिरीश्वर सीताराम, भक्त जनप्रिय सीताराम, जानकी रमणा सीताराम, जय जय राघव सीताराम। तो गांधी जी ने जो ये ईश्वर अल्लाह तेरो नाम वाला इसमें जो एक संपुट दिया है, अब ये वैसे एक रचनात्मक स्वतंत्रता भक्त की होती है, वो जिस भाव से लेता है, लेकिन इसमें जो अल्लाह शब्द जोड़कर उन्होंने सबको एक मेक करने वाला जो भाव लिया, वो वैसे वंदनीय है, पर उसको लेकर भी कई प्रकार के प्रश्न चिन्ह कालांतर में और विशेष करके अभी अ, जी।
देखिए, उसको हम किस तरीके से लेते हैं, आज का ऐसे ले रहे हैं, छोड़िए, लेकिन उस समय की प्रॉब्लम्स क्या थी समाज में?
जी। जी।
हिंदू समाज में ये थी कि शूद्र और अछूत की भावना थी, और ओवरऑल हिंदू और मुस्लिम आपस में लड़ने में उनके आपस में विषम था, उन्होंने उन दोनों को उसमें डाला है। तो एक नेता के रूप में वो एक राजा Ram को, जो कि एक आस्था के विषय है हिंदुओं की, और अगर हिंदुओं को ले रहे हैं तो मुस्लिम समाज को भी साथ में लेना है, तो अल्लाह शब्द भी वो साथ में यूज कर रहे हैं और बता रहे हैं।
हुँ।
और हिंदू धर्म में इस एक हिंदू ही ये कह सकता है कि ईश्वर अल्लाह तेरो नाम।
लेकिन ये मुस्लिम को स्वीकार्य हो कि नहीं हो?
उस समय तो स्वीकार हुआ ना, मुस्लिम भी जो आते थे उन्होंने गाया, और पर जो एक दूसरी तरह की जो एक राजनीति थी जिसे कहते हैं, वो एक राजनीति चली और हमारा जो विघटन हुआ।
अभी मुझे आप हाँ, तो आप जो कह रहे हैं ना उनको स्वीकार्य हो, अगर स्वीकार्य होता तो विघटन नहीं होता। मैं ये प्रश्न अगर उठाऊँ तो आप क्या कहेंगे?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। आप पूरे आंदोलन में देख लीजिए, जब गांधी जी आ रहे तो गांधी के साथ में कई लोग मुस्लिम हैं, साथ जुड़े हैं, ऐसा नहीं कि नहीं जुड़े हैं, इवन क्रांतिकारी में भी आए हैं, तो उस समय ऐसा नहीं कि नहीं आए, लेकिन बाद में जो अंग्रेजों ने एक राजनीति चलाई अंग्रेजों की, वो राजा Ram वाली राजनीति नहीं है उनकी।
जी। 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 हाँ, हाँ।
वो कॉलोनाइजेशन वाले हैं, उनको ये देखना था कि इस देश को ऐसा टुकड़े तोड़ करके जाएं ताकि ये हम, कि वो जानते थे कि इस देश में इतनी कैपेसिटी है कि वो हमारे सामने खड़ा हो सके।
हाँ। हुँ, हुँ।
इसलिए उन्होंने तो दो टुकड़े नहीं किए, उन्होंने हर जो राजा है उसको स्वतंत्रता दी, आप अलग से रहो, चाहे Bharat में जाओ चाहे पाकिस्तान में जाओ, चाहे अलग से रहो। तो उन्होंने दो तो बड़े टुकड़े किए, उसके बाद में उन्होंने छोटे-छोटे टुकड़े किए छोड़े। आप एक चीज समझिए उसमें कि जो पाकिस्तान वाला हिस्सा था उसमें उन्होंने ये नहीं कहा कि वहां के जो लोग हैं, वहां के जो राजा है, नवाब अलग हैं, उनको ये स्वतंत्रता है कि वो पाकिस्तान में जुड़े या नहीं जुड़े।
जी, जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
लेकिन इस तरफ के हिस्से पे उन्होंने कहा कि वो जुड़ सकते हैं, कोई भी जुड़ सकता है, चाहे अलग रह सकते हैं, चाहे पाकिस्तान में जा सकते हैं।
जी। जी।
तो ये उनकी राजनीति थी तोड़ने की। इसलिए उस समय के हिसाब से जो गांधी जी, अब कोई भी राजनेता जब निर्णय लेता है तो समय के अनुसार लेता है। हो सकता है बाद में हमको पीछे देखने से गलत लगे, उसमें गलतियां लगे, ऐसा हो सकता है, क्योंकि विफलताएं जब होती है, और ये विफलता थी गांधी जी की कहे, उस समय कांग्रेस की कहे, नेहरू की कहे, एक विफलता थी और समाज की कहे, विफलता थी कि हमारा जो देश है वो दो टुकड़ों में बटा, धर्म के आधार पर बटा, एक विफलता थी। तो विफलता है तो फिर जब हम उसको पीछे की तरफ देखते हैं तो हम कोशिश करते हैं कि इसमें किसकी गलती थी, तो उसमें एक प्रश्न चिन्ह लग सकता है।
ये आपने बहुत ही बढ़िया बात कही। अब प्रश्न चिन्हों को लेते हुए देखिए, राजनीतिक यात्रा में जब खास करके चुनाव के समय हो या वैसे भी जब आप पीछे मुड़कर विश्लेषण करते हैं तो प्रश्न चिन्ह तो कई स्थानों पर लगाए ही जाते हैं। और अभी ये प्रश्न चिन्ह, अब हम सीधे वर्तमान संदर्भ में आए थे क्योंकि हम अधिक दार्शनिक और स्वाधीनता से पूर्व के संदर्भ को लेकर और कुछ दार्शनिक चर्चा में भी लगे हैं। हमारे कुछ दर्शक ये चाहेंगे कि अभी की स्थिति की बात की जाए तो अभी मेरे पीछे आप देख रहे हैं Ram Mandir जहाँ प्राण प्रतिष्ठा समारोह के साथ जुड़ा हुआ दृश्य है।
हम्म।
कांग्रेस का और विपक्षी दलों का यह मानना कि ये राजनीतिक कार्यक्रम है और उनका इसमें भाग न लेना, इस पर बहुत सारी चर्चा हो चुकी है। पर आप क्या अ, सोचते हैं चुनावी दृष्टि से ये बात विपक्षी दलों के फेवर में जाएगी या इससे भारतीय जनता पार्टी को लाभ मिलेगा प्रधानमंत्री Narendra Modi जी के नेतृत्व में, जिस प्रकार से ये प्राण प्रतिष्ठा समारोह का आयोजन हुआ?
ऐसा है कि जब चुनाव होता है तो एक मतदाता ये देखता है कि उन्होंने क्या किया, उन्होंने क्या कहा और क्या हुआ।
जी। जी।
उस तरीके से, उस तरह से देखें तो ये जो कहना चाहिए कि Ram Mandir बना, इस Ram Mandir का लाभ उठाने के लिए दोनों पार्टियों को स्वतंत्रता थी।
जी। जी, जी।
कांग्रेस को भी स्वतंत्रता थी, क्योंकि अगर हम देखें कि अगर ये सबसे पहले अगर शिलान्यास हुआ तो कांग्रेस की सरकार में हुआ,
जी। जी।
ठीक है। अगर Ram Mandir के ताले खुले दर्शन के लिए तो कांग्रेस की सरकार में हुआ। तो कांग्रेस को भी उस राजनीति का लाभ लेने की स्वतंत्रता थी।
जी।
उन्होंने समझा कि वो लाभ नहीं मिलेगा और उससे नुकसान होगा उनका, तो उन्होंने नहीं किया। इसमें हम ये कहें कि भारतीय जनता पार्टी ने, देखिए समाज में धर्म जो है एक बहुत बड़ा स्थान रखता है।
जी, जी।
आस्था, धर्म, संस्कृति, उसके बिना राजनीति होती नहीं है।
जी, जी।
और राजनीति में बहुत बड़ा विश्वास जो है एक मायने रखता है कि क्या हम संस्कृति की बात कर रहे हैं। इवन आप आप जिससे हम सेक्युलर स्टेट कहते हैं अमेरिका में भी, in the name of God they take the oath.
ji. हाँ, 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 हाँ।
उनके डॉलर पे भी in the name of God लिखा है।
जी, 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 जी।
तो वहां पर भी ऐसा नहीं है। और कुछ ऐसा हुआ है कि हमने एक अवधारणा जो चर्च और राज्य की जो अवधारणा है पश्चिम से, उसको यहाँ लाने की कोशिश की। उनकी समझ और हमारी समझ में बहुत फर्क है। वहां पर चर्च सर्वे सर्वा होता था और राजा का काम होता था कि क्रिश्चियनिटी को, धर्म को फैलाया जाए।
जी, जी, जी।
That was an order from church. So church is सर्वे सर्वा। हमारे यहाँ पर
हुँ। देखिए, अब इसमें क्या है कि हम चुनाव की चर्चा पर जाने से पहले, ये जो बात आपने कही है, उसी को लेकर कुछ लोगों का ये विचार कि जब आप शीर्ष पद पर पदासीन हैं, जैसे आपने कहा कि वहाँ पे वो चर्च और वो जिस तरह का संबंध था, यहाँ पर जब आप Secularism के हिसाब से चलते हैं, तो प्रधानमंत्री Narendra Modi जी का प्राण प्रतिष्ठा समारोह में उत्साह से जो हिस्सा लेना था, उसको आप कैसे देखते हैं? अगर आप हिंदू नहीं हैं तो?
हिंदू हो मुसलमान हो, लेकिन मेरे को इस प्रश्न पे जो अपोजिशन पूछता है बड़ी हंसी आती है।
अच्छा।
सारे अपोजिशंस, कांग्रेस, समाजवादी, सभी अपोजिशंस वाले जब राज्य में थे तो जब भी वो एक रोजा के बाद में एक जो इफ्तिकार पार्टी होती है, ऑफिशियली होती थी ना,
इस बार जी, जी। हाँ, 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 हाँ।
तो वो क्या धर्म नहीं था राजनीति में उसमें?
हाँ, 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 हाँ।
और वो हर वर्ष होती थी।
जी, जी।
और उसके पीछे कोई ऐसा नहीं है कि कोई बहुत बड़ा इतिहास हो, वो तो एक नॉर्मल एक चीज है। तो अगर आप मुस्लिम धर्मों का जो आदर दें
जी,
तो आप राज्य धर्म का पालन कर रहे हैं, राजनीति में धर्म सही है। यह चीज जो है वो हिंदू को चुभेगी ना। और Ram जो है इस देश के लिए हैं, Ram राजा की तरह में ज्यादा जाने जाते हैं। Ram भगवान को अगर आप जानते हो तो Ram के राजा के रूप में हम काफी जानते हैं, तो उनका एक आदर्श है। तो हर राजनीति को, राजनीति में जो आते हैं इस भारतवर्ष में हर राजनीति के व्यक्ति को Ram का दर्शन करना चाहिए, Ram का जो राज दर्शन है उसको समझना चाहिए और वहां से प्रेरणा लेनी चाहिए कि राजधर्म कैसे चलाया जाए।
तो जो बात आपकी है उसको लेते हुए थोड़ा सा अंश देखते हैं जो प्रधानमंत्री Narendra Modi का संबोधन था, और ऐसा लगता था कि वो Ram जी के भाव से पूरी तरह अनुप्राणित होकर बोल रहे थे और उनकी वक्तृत्व कला जो है वो उसकी कुछ चिंगारियां कह दो <laughs> या, या उससे निकलते हुए शोले अभी हाल ही में भी चुनावी सभाओं में दिखाई दे रहे हैं। पर यहाँ पर वो श्रद्धा का एक परिपाक जो उनकी अभिव्यक्ति में था उसकी थोड़ी सी जो छटा है वो मैं आपके साथ अपने दर्शकों तक पहुंचाऊं।
इसलिए मैं Ram भक्त हनुमान और हनुमान गढ़ी को भी प्रणाम करता हूं। मैं माता जानकी, लक्ष्मण जी, Bharat, शत्रुघ्न सबको नमन करता हूं। मैं पावन अयोध्यापुरी और पावन सरयू को भी प्रणाम करता हूं। मैं इस पल दैवीय अनुभव कर रहा हूं कि जिनके आशीर्वाद से ये महान कार्य पूरा हुआ है। वे दिव्य आत्माएं, वे दैवीय विभूतियां भी इस समय हमारे आसपास उपस्थित है। मैं इन सभी दिव्य चेतनाओं को भी कृतज्ञता पूर्वक नमन करता हूं। मैं आज प्रभु श्री Ram से क्षमा याचना भी करता हूं। हमारे पुरुषार्थ, हमारे त्याग, तपस्या में कुछ तो कमी रह गई होगी।
कि हम इतनी सदियों तक ये कार्य कर नहीं पाए।
तो राजेंद्र जी, जिस आ, कहना चाहिए निष्ठा के साथ में उनकी अभिव्यक्ति है और जो भाव है, यहाँ तक लाके मैं आपको इसके कंट्रास्ट में जब विपक्षी दलों की तरफ से ये कहा जाए कि ये पूर्णतः राजनीतिक कार्यक्रम है इसलिए वो इसका बहिष्कार कर रहे हैं प्राण प्रतिष्ठा का, तो उसका भी एक भाव बनता है। और देखिए अभी आपने देखा है, मैं एक बात और जोड़ना चाहूँ, अभी आपने देखा पिछले कुछ समय से कांग्रेस के कई नेता जो हैं वो कांग्रेस से निकल के कोई बीजेपी में चले गए, कोई और जगह चले गए। तो मुझे लगता है ये जो निर्णय रहा है कांग्रेस का, वो विपरीत असर उसका अधिक पड़ा है, सकारात्मक कम पड़ा है। आपका क्या मूल्यांकन?
देखिए, ये बहुत हास्यास्पद है।
जी।
एक एक क्षण के लिए मान लें कि पूरा राजनीतिक कार्यक्रम था, तो राजनीतिक कार्यक्रम से राजनेताओं को दूर क्यों रहना चाहिए?
<laughs>
अगर राजनेता राजनीतिक कार्यक्रम में नहीं आएंगे तो कौन आएगा?
हम्म।
और उन सबको मिला था
निमंत्रण।
निमंत्रण। एक राजनेता राजनीतिक कार्यक्रम से दूर रहता है और कहता है उसने राजधर्म का पालन किया, ये मेरी समझ से बाहर है। अगर राजनीतिक कार्यक्रम समझते हैं तो तो ये तो एक आ, कहना चाहिए कहीं उनके मन में जो एक सोच है और वो बहुत गलत सोच है। वो ये समझते हैं कि हम अगर हिंदुओं हिंदुओं के साथ रहेंगे या Ram के उसमें में जाएंगे तो एक मुस्लिम समाज का वोट हमसे कट जाएगा, है ना? आप समझिए कि ये अगर सोच सही होता तो जो कांग्रेस पार्टी हिंदू धर्म की ही पार्टी गिनी जाती थी और इंदिरा गांधी के समय तक, इवन राजीव गांधी के समय तक, तो सभी मंदिरों में जाना, सभी जगह पूजा अर्चना करना, इंदिरा गांधी जाती थी सभी मंदिरों में ना, केवल Election के समय नहीं, उसके अलावा भी जाती थी। तो वो क्यों जाती थी मंदिरों में? क्या कारण था? क्या वो उनका जाना गलत था? लेकिन हुआ ऐसा कि जब सोनिया जी सरकार में आई तो कुछ 145 सीटें ही थी कांग्रेस की। तो कुछ लोगों ने पूछा कि ए, क्या हमारा जो है प्रभाव बढ़ना चाहिए, तो उनके कुछ जो आसपास लोग थे उन्होंने उनको समझाया कि देखिए हम आज तक क्यों जीत रहे थे कि हिंदुओं को, हिंदुओं में से कुछ हिंदू तो हमारे साथ हमेशा रहे हैं, ठीक है, फिर उनका ओबीसी रहा हमारे साथ रहता है, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब हमारे साथ, गांधी जी के समान हमारे साथ रहा, रहा है, और मुस्लिम समाज रहा है। अभी शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब OBC हमसे दूर हो गया है, वो मायावती की पार्टी बन गई, मुलायम सिंह जी की पार्टी बन गई, काशीराम जी उधर आगे थे मायावती साथ में, तो वो हमसे दूर हो गया। अब उनको हम वापस नहीं ला सकते हैं, लेकिन मुस्लिमों की कोई पार्टी नहीं बनी है तो वो वापस लाई जा सकती है। तो उसमें दो तरीके होते हैं। एक तो हम ये तरीका करें कि हम मुस्लिमों के समाज का उत्थान करें और उनको लगे कि हमारा कुछ फायदा है कि हुआ है। दूसरा ये है कि उनको डराएं कि हम ही तुम्हारे रक्षक हैं, नहीं तो तुम मार दिए जाओगे। उन्होंने वो दूसरा तरीका संभाला और उस तरीके से मुस्लिम लोगों के वोट लेने की उन्होंने पूरी कोशिश की और काफी हद तक सफल भी हुए, क्योंकि मुस्लिम समाज में जो कुछ ऊपर के जो लोग हैं, जो कुरैशी हैं, जो अपने आप को मानते हैं कि अरब अरब से आए हैं, जो शासक रहे हैं यहाँ पर, है ना, अशरफ हैं, वो जो लोग हैं वो ही समाज की ने, नेता बने हुए हैं मुस्लिम समाज के। जो दूसरे लोग हैं पसमांदा, उनको ऊपर से नहीं आने दिया है। तो उन्होंने जैसा कहा वैसा उन्होंने किया। तो ये एक राजनीति, अब राजनीति में धर्म कौन ला रहा है?
देखिए, यहाँ पर ये बात कहना रेलेवेंट है कि राजनीति को धर्म से अलग पूरी तरह कभी किया ही नहीं जा सकता, कहीं भी नहीं किया जा सकता। अमेरिका में डॉलर में भी आप इन गॉड we trust देखते हैं, और भी कई ऐसे अवसर होते हैं जहां आपको लगता है कि जो राज सत्ता है वो कहीं ना कहीं धर्म के साथ में जुड़ी हुई है ही। Bharat के संदर्भ में Bharat जिस तरह से बना है और जो विभाजन हुआ उसमें भी आधार तो धर्म का था ही था। तो इसलिए जब ये यूसीसी लाया गया और उसके विरोध में जैसे सोनिया जी के मुख से ये वक्त वाक्य निकला था कि ये आर या पार की लड़ाई है, और बाद में जो कुछ घटनाक्रम हुआ, तो उसको लेते हुए अभी के चुनाव तक जब हम आ रहे हैं तो ये जो दृष्टि है वर्ग को अलग-अलग करके देखने की, जातीय गण जनगणना करने की, तो इन सब बातों को अब वो हेड ऑन ले रहे हैं प्रधानमंत्री Narendra Modi. और जो हमने पहले भी थोड़ी चर्चा की थी, ये वेल्थ रीडिस्ट्रीब्यूशन वाली बात की, तो एक प्रकार से इस तरह का भाव कांग्रेस के नेताओं की अभिव्यक्ति से जा रहा है कि वो आपकी जो प्राइवेट प्रॉपर्टी है उसमें एक इस प्रकार का जबरन हस्तक्षेप करके और उसको एक ऊपर से जैसे कोई हथौड़े से पीट के भाई सबको बराबर कर देना है। तो ये जो समाजवादी दृष्टिकोण को आरोपित करने का संकेत कांग्रेस का है, उसको प्रधानमंत्री Narendra Modi ने जिस तरह से उस पर प्रश्न चिन्ह लगाया है, अभी हम उसको Ram जी के <laughs> संदर्भ से लेकर देखते हैं, तो इस इसमें संवेदनशीलता का अभाव है कहीं ऐसा आपको लगता है? और मतदाता इससे किस रूप में इसको लेगा, क्या आपको लगता है?
देखिए, मतदाता जो है और विशेषकर Bharat का जो मतदाता है, उसके लिए तीन कारण हैं और तीन चीजों पे वो सोचता है। पहला, मेरा क्या फायदा हुआ, एक। दूसरा, मेरे फायदे के साथ में जो राष्ट्र है वो सुरक्षित हाथों में है या नहीं है, और समाज का क्या फायदा हुआ। तो अगर आर्थिक नीति बहुत अच्छी है और मेरा फायदा हो रहा है, आप देखिए कि कुछ वर्षों के पहले 2014 के पहले आप आए दिन समाचार पढ़ते थे कि किसान आत्महत्या कर रहे हैं। आपको याद होगा हर बार हर दूसरे महीने में आत्महत्याओं का, और खासकर महाराष्ट्र और ये जगह-जगह पर।
एक्चुअली अभी तक पूरी तरह बंद नहीं हुआ है वो वैसे, लेकिन हाँ कम हुआ।
नहीं, अभी मैं तो नहीं न्यूज़ में पढ़ता हूँ कि किसान जो है भूख भूख के कारण या कर्जे के कारण आत्महत्या कर रहा है।
जी, जी।
आत्महत्या कोई अपने व्यक्तिगत कारण के करे तो अलग है, लेकिन भूख के कारण तो नहीं कर रहा है। जब उनको अनाज मिल रहा है, उनको किसान समिति समृद्धि मिल रही है, तो वो जो एक, और उनको बीज के लिए और जो बीज मिल रहे हैं, आपका फर्टिलाइजर मिल रहा है, उनको खाद मिल रही है, उसके लिए पैसा मिल रहा है। तो दिखती बात है कि उनको उसके चंगुलों से बचाया गया है जो वहां चंगुल में थे। और वो कहेंगे कांग्रेस वाले कि ये तो पहले भी कुछ था, पर पहले था वो पहुंचता नहीं था, अब वो पहुंचने लगा है, तो जमीन पे दिखने लगा है, तो मतदाता वो सोचता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप जो एक बात कह रहे थे, राजनीति और धर्म सब जगह पे है। देखिए, दो ही ऐसे देश हैं जहां पर राजनीति धर्म से कोई लेना देना नहीं है। है नहीं थे, अभी एक ही है, वो है चीन।
हाँ, अच्छा।
चीन में धर्म का, तो क्या आप चीन बनना चाहते हैं जहां कोई जहां जहां कोई व्यक्तिगत स्वतंत्रता नहीं है, जहां हर बार आप देखे जा रहे हैं आप क्या कर रहे हैं, आपको ये भी स्वतंत्रता नहीं कि आप इस गांव में नौकरी करेंगे, किसी और गांव में नौकरी करेंगे।
हम्म।
किसी फैक्ट्री में पांच हजार मजदूर की जरूरत है तो गांव से पांच हजार मजदूर उठाए गए, लाके बिठा दिए गए। जब कोविड हुआ तो उनको तालों में बंद कर दिया गया, चाहे अंदर खाने पीने के सामान है या नहीं है।
क्या वो बनना चाहते हैं? क्योंकि धर्म जो है वो मानव धर्म सबसे बड़ा धर्म है और वो धर्म के साथ ही आता है। देखिए, कोई भी मानव है वो कैसे काम करता है कि there is a right and wrong, और अगर गलत करेंगे तो उसको उसका परिणाम भुगतना पड़ेगा। समाज जो है जब कानून बनाता है तो कानून हर घर में के घर में नहीं घुस सकता, लेकिन धर्म भगवान हर कमरे में हर व्यक्ति के हृदय में घुस करके कहता है कि तुम ये करोगे तो तुम नरक जाओगे, स्वर्ग जाओगे, तुम ये करोगे। एक डर जो हम कहते हैं वो एक पैदा करता है किसके लिए? गलत काम के लिए।
जी जी जी।
अब उस धर्म को कोई लोग मिसयूज कर लेते हैं तो, तो राजनीति को भी मिसयूज कर सकते हैं।
जी, मैं आप आपको ये छोटा सा वक्तव्य जो प्रधानमंत्री Narendra Modi जी का इनहेरेंस टैक्स के संदर्भ में रहा है वो आप तक पहुंचाता हूं अपने दर्शकों तक भी।
एक और खतरनाक इरादा, कर्नाटका के लोगों को सावधान रहना है। आप जो बचत करते हैं ना, हर हमारे देश में हर माँ बाप वो कुछ भी है घर में तो सोचता है कि मेरे मरने के बाद बच्चों को तो मिलना चाहिए, मैं ये तो रखूंगा बच्चों को काम आएगा, एक घर कैसे भी करके बना दूं ताकि मरने के बाद बच्चों को दे सकूं। ये हर हिंदुस्तानी के मन में रहता है कि नहीं रहता है? गरीब से गरीब हिंदुस्तानी भी मरने के बाद बच्चों को कुछ देने का इरादा रखता है कि नहीं रखता है? अब ये शाहजादे ने, उनके गुरु ने अमेरिका से घोषणा की है कि वो इनहेरिटेंस टैक्स लाएंगे। इसका मतलब है कि आपने जो बचाया है वो मरने के बाद आपके संतानों को नहीं जाएगा। आधे से ज्यादा पचपन परसेंट, फिफ्टी फाइव परसेंट ये कांग्रेस की जमात, उनकी सरकार हड़प कर लेगी। आपकी आधी प्रॉपर्टी गई, चार कमरे का घर है तो दो कमरे गए, दस एकड़ का खेत तो, तो पांच एकड़ गया, आपके संतान को नहीं मिलेगा। और इसलिए देश चिंतित है, देश गुस्से में है और देश कह रहा है कांग्रेस की लूट, कांग्रेस की लूट जिंदगी के साथ भी कांग्रेस की लूट जिंदगी के साथ भी और जिंदगी के बाद भी।
तो ये जो बात अंतिम वाक्य में जिस तरह से प्रभावी ढंग से प्रधानमंत्री Narendra Modi ने पहुंचाई, कांग्रेस स्पष्टीकरण दे रही है, जयराम रमेश जी ने कहा कि जो सैम पित्रोदा ने कहा वो ऑफिशियल वर्जन कांग्रेस का नहीं है और कहा घोषणा पत्र में लिखा गया। ये बातें जो कांग्रेस अपना एक तरह से डैमेज कंट्रोल जैसा करने की स्थिति में आ गई, बैकफुट पर थोड़ी सी हो गई। और कई लोग कह रहे हैं प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने जो कहा है वैसा उनका मंतव्य नहीं है। आप क्या सोचते हैं ये मुख्य जो समस्याओं के साथ में कहाँ मेल खाता है ये जो वैचारिक मंथन और संकेत हैं वो?
अभी आप देखिए कि ये बात कहाँ से उठी।
वेल्थ
Rahul Gandhi के एक वक्तव्य से कि हम सभी लोगों की वेल्थ का सर्वे करेंगे, हर जाति का, हर हर आदमी का, हर आदमी, एवरी पर्सन, और उनके वेल्थ का सर्वे करेंगे।
हाँ,
ये कहा, ये कहा वेल्थ डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, ये भी कहा।
हाँ। हम्म, हम्म।
ठीक है, अगर आप वेल्थ का सर्वे करने जा रहे हो हर व्यक्ति का, तो क्यों करने जा रहे हो? डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। आपने कहा कि डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे, आप कैसे करेंगे? अगर आप ये कहते हैं कि हम एक कोई टैक्स लगा के करेंगे, हम इनकम टैक्स बढ़ा देंगे, तो तो उनको सर्वे करने की जरूरत नहीं है। आप समझिए कि सबसे पहले जो शेयर मार्केट में जो टैक्स को फ्री किया गया, वेल्थ वैल्यूएशन को सिर्फ फ्री किया गया, शॉर्ट टर्म और long term gain tax free किया गया, किस सरकार ने किया?
हम्म।
कांग्रेस सरकार ने किया। और रहा बीजेपी सरकार में तो थोड़ा टैक्स लगा, अरुण जेटली ने लगाया शॉर्ट टर्म उस पे, पर पहले तो बिल्कुल जो, तो वो वो एक टैक्स था जो जहां पर लोग, और ये मैं नहीं कह रहा हूं गलत था, अच्छा था कि उससे ज्यादा निवेश होता है, और ज्यादा निवेश होगा, ज्यादा वेल्थ क्रिएट होगी, ज्यादा फैक्ट्रियां लगेगी, तो ज्यादा नौकरियां लगे मिलेगी लोगों को, तो वेल्थ होगी तो वेल्थ डिस्ट्रीब्यूट होगी। पर यहाँ वो वेल्थ क्रिएट करने की बात नहीं कर रहे हैं, क्या वेल्थ है उसको पता करने की बात कर रहे हैं और उसको डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं। तो जो वेल्थ है उसको ही डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं। तो अगर किसी दूसरे राजनेता ने उसको इस ढंग से लिया और प्रभावी ढंग से कहने के लिए आपने थोड़ा अतिशयोक्ति के साथ भी अगर कह दिया तो क्यों नहीं कहेंगे? आप भी कहते हैं ना, आपने कहा कि संविधान का खतरे में है, संविधान बदल देंगे। क्या भारतीय जनता पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में या प्रधानमंत्री ने, आप तो एक तरह से कहते हैं यहाँ दो ही लोगों की चलती है, किसी की नहीं चलती है भाजपा में, हमेशा कहते हैं राहुल जी, अमित शाह, और कभी कभी तो ढाई लोग बोलते हैं।
दो ये और आधा नड्डा जी जो भी राष्ट्रीय अध्यक्ष हो, ठीक है। क्या इन ढाई लोगों ने कभी ये कहा कि हम जो है हम बदल देंगे, संविधान बदल देंगे या संविधान को हटा देंगे? कहा? नहीं कहा।
हम्म, हम्म।
कभी उन्होंने अपने घोषणा पत्र में लिखा? और ये तो वो पार्टी जो घोषणा पत्र में लिखती है वो करती है, वही करती है जो लिखा हुआ है। तो उन्होंने तो आप उस चीज को कैसे सब जगह कह रहे हैं कि अगर ये आपने इनको 400 पार दे दिया तो रिजर्वेशन समाप्त कर देंगे, वो संविधान खतरे में आ गया है, ये प्रजातंत्र खतरे में आ गया, ये अंतिम चुनाव है। ये जब आप इतनी अतिशयोक्ति पर आप जा रहे हैं तो थोड़ी अतिशयोक्ति का प्रावधान तो विरोधी पार्टी के पास भी होता ही है।
जी, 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 जी। तो अतिशयोक्ति और तथ्य, इसको लेकर जब हम आगे बढ़ते हैं तो कांग्रेस की तरफ से ये भी आरोप लगता रहा कि आर्थिक दृष्टि से कोई विकास नहीं हुआ है या जो नीतियां हैं वो विभाजनकारी हैं। और एक बार पिछले चुनाव से पहले टाइम्स पत्रिका ने डिवाइडर इन चीफ ऐसा एक कवर पेज पे छाप दिया था। तो एक प्रकार का इकोसिस्टम जो चल रहा है उसमें कुछ अपवाद के रूप में अभी जैसे हम पिछली बार चर्चा कर रहे थे अमेरिका के एक प्रतिष्ठित संस्थान के सीईओ का ये कहना कि Bharat की आर्थिक स्थिति की उन्होंने बड़ी सराहना की, वो सब स्थितियां हैं। तो मोटा मोटी और जून में एक कार्यक्रम के लिए भी प्रधानमंत्री Narendra Modi जी को कई कार्यक्रमों में आमंत्रित किया जाता रहा है। इस सब के लेते हुए मैं फिर से वहां पे जा रहा हूं। उन्होंने जो 400 पार कहा उसमें आपने भी पहले कहा कि विश्वास आपको नहीं है कि 400 तक जाएगा, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी अभी तक उस पर अडिग हैं, ये दो चरण के चुनाव होने के बाद में।
देखिए, 400 पार है या 350 पार है या 450 पार है, कोई कुछ भी कहिए तो मतदाता ही जानता है।
सही बात है, सही
और मतदाता को भी पता चलेगा 4 जून को, उसके पहले कोई नहीं। और यही फर्क है पाकिस्तान के Election में और हमारे Election में। हम पहले नहीं जानते हैं और पाकिस्तान में पहले जानते हैं कि क्या होने वाला है, ठीक है।
बात।
<laughs> पर आप एक चीज देखिए, ये कहते हैं अनएम्प्लॉयमेंट। आपने हमने कार्यक्रम किया है, मैंने वर्ल्ड बैंक का डाटा दिया है, सबसे कम ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट रेट है आज की तारीख में, नॉट आज की तारीख में, पूरे 10 सालों में अनएम्प्लॉयमेंट रेट घटती जा रही है।
हम्म। हम्म।
हर तरह के प्रॉब्लम के बावजूद अनएम्प्लॉयमेंट रेट घटती जा रही है, एम्प्लॉयमेंट बढ़ा है, लेकिन एक ऐसा नैरेटिव पैदा किया जा रहा है। और वो जो डेटा है वो मेरा या किसी प्राइवेट संस्था का नहीं है, वर्ल्ड बैंक का डेटा है। हमने उस पर डिस्कस किया है और सबको बताया है वो कि, और आप मैं कहूंगा उसका लिंक जरा इसके नीचे दे दीजिएगा, ताकि जो लोग वापस उसको देखना चाहें कि अनएम्प्लॉयमेंट की रेट जो है वो वास्तव में घटी है।
बिल्कुल।
इसलिए कांग्रेस का ये कहना कि अनएम्प्लॉयमेंट की रेट बढ़ गई है और बहुत ज्यादा, ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। वास्तव फिर भी अनएम्प्लॉयमेंट एक दिखाई देता है, वो इसलिए कि जो ग्रेजुएट है और जो पोस्ट ग्रेजुएट है, जो लोग जो दो-दो साल तक के लिए वेट करते हैं सरकारी नौकरी के लिए, यूपीएससी के लिए, और उसकी परीक्षाओं की तैयारी करते रहते हैं, तो अनएम्प्लॉयमेंट दिखाई देगा। और अगर वो सारी जो पेपर लीक हुए वो नहीं होने चाहिए, जो भर्तियां नहीं हुई वो भर्ती हो जानी चाहिए, लेकिन वो भर भी जाती हैं तो जो 1 लाख के सामने 10 करोड़ 5 करोड़ लोग भर देते हैं, एप्लीकेशन देते हैं, तो 1 लाख ही भरेगी ना, बाकी तो फिर भी अगर हो भी जाता पूर्ण तो भी तो वही रहता। और ये नहीं है कि जो कहते हैं कि इतने एक चपरासी के पद के लिए 50,000 लोगों का, ग्रेजुएट्स का, पोस्ट ग्रेजुएट्स का हमारे पास आवेदन आ जाता है, इसका अर्थ ये नहीं है कि वो लोग अनएम्प्लॉयड है, नहीं। एक हमारे समाज में एक ऐसा बैठ गया है कि सरकारी नौकरी यानी सुरक्षा, फिर मैं काम करूं या ना करूं मुझे नौकरी से कोई निकालेगा नहीं, एक चीज।
जी। जी, जी। हुँ, हुँ।
दूसरा, फिक्स हमको बढ़ता रहेगा, हमको पेंशन मिलती रहेगी, तो वो एक वो एक भाव है जो सरकारी नौकरियों में, इसलिए लोग उसके पास जा रहे हैं, इसलिए नहीं को सारा अनएम्प्लॉयमेंट है। दूसरा ये कहना कि ग्रेजुएट है इसलिए चपरासी की नौकरी, पियन की नौकरी को नहीं अप्लाई करे, वो कुछ नीचा हो गया, ये तो श्रम का अनादर हो गया। यानी आप एक तरफ कहते हैं कि जो शेड्यूल कास्ट है, शेड्यूल ट्राइब है, शूद्र समाज में पिछड़े हुए लोग हैं, वो कम है, उनकी उनका आदर कम है। अगर हम जब मॉडर्निटी की बात करते हैं, आज यू अमेरिका में एक पियोन हो, एक वेटर हो, एक मालिक हो, एक एमडी हो, सब एक ही स्तर पे गिने, जबकि सैलरी में फर्क है, लेकिन उनमें ये नहीं कहा जाता अरे तुम ये क्या काम कर रहे हो, तुम तो चपरासी हो, ऐसा नहीं कहा जाता है।
हुँ, हुँ।
और हमारे राजनेता ये कहते हुए शर्म नहीं आती उनको, एक श्रम का जो एक चपरासी उसका कितना अनादर कर रहे हैं। चपरासी होना कोई खराब बात नहीं है, कोई ड्राइवर होना कोई खराब बात नहीं है, या कोई पकौड़े बेचना बाहर रेवड़ी भी खराब बात नहीं है, वो भी मनुष्य है ना।
पकौड़े बेचना।
तो आप ऐसा कैसे बोल सकते हैं उसको? आप किसी का जो अनादर कर रहे हैं वो, और लोगों के दिमाग में आप ऐसा डाल रहे हैं बार बार, और ऐसा डालने के कारण वो सरकार की नौकरी, सरकारी नौकरी की की अपेक्षा करते हैं और दो दो साल तीन तीन साल तक खाली बैठे रहते, किताबें पढ़ते रहते और कोई स्किल पैदा नहीं करते। ये हमारे यहाँ से हटना चाहिए। तो अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ा है ग्रेजुएट्स और पोस्ट ग्रेजुएट्स में, क्योंकि वो सर जॉब नहीं कर रहे हैं, इसलिए नहीं कि जॉब नहीं अवेलेबल है, जॉब अवेलेबल है, पर वो उस जॉब के लिए जो स्किल होनी चाहिए वो स्किल पैदा नहीं कर रहे हैं, क्योंकि वो अपना सारा समय सरकारी नौकरी लाने में लगा रहे हैं।
तो हुँ, हुँ।
तो हम समापन की तरफ बढ़ेंगे। मैं 3 गुण Ram जी के अ, उल्लेख करके और अभी आप गुणों की तरफ जाने से पहले आप अगर शीर्ष में देखें Bharat में, ऑफ कोर्स 1 से 10 तक प्रधानमंत्री Narendra Modi दिखाई देते हैं नेता के रूप में, फिर भी हम उनको एक ही मान लें, तो बाकी के 3 नाम आप बताएँ, जो आपको लगता है कि राजनीति में अभी अ, वो जगमग सितारे की तरह हैं या प्रमुख हैं। और मुझे
तो आप जब आप जब ये कह रहे हैं तो आपके मन में ये है कि बीजेपी के अलावा।
अ, हाँ।
ऐसा क्यों सोच रहे हैं? नेता तो नेता है, किसी भी पार्टी का हो।
उसका मेरा कारण है क्योंकि मेरा जो अगला सवाल होगा वो
<laughs> भाई ऐसा है, नेताओं की कमी नहीं है। आज आप देखें बीजेपी में कहते हम मोदी हैं, अमित शाह हैं, राजनाथ सिंह जी हैं, गडकरी जी हैं, आपके वहां पे हेमंत विश्वास है, अभी आपके अन्नामलाई तैयार हो रहे हैं, अभी अब तेजस्वी कर्नाटक में तैयार हो रहे हैं, ठीक है, नेताओं की भरमार है।
हाँ। तेजस्वी।
और नए नेता जो नए नए चीफ मिनिस्टर बने वो भी आगे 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 बढ़ेंगे। नेताओं की कमी विपक्ष में भी नहीं है कमी, लेकिन वो उस स्तर तक नहीं आ पा रहे।
अच्छा तो चलिए, तो आप मेरे सवाल तक जाने में मदद करने के लिए बीजेपी से हमने सिर्फ प्रधानमंत्री Narendra Modi ले लिए, बाकी की पार्टीज में से कोई 3 नेताओं के नाम आप बताइए जो अभी विशेष रूप से चर्चा में है चुनावी दौर में, अलग-अलग पार्टीज के।
अच्छा। Rahul Gandhi हैं चर्चा में, ममता है चर्चा में, इसमें कोई दो दो राय नहीं है।
सही है। ठीक है।
और इनके अलावा खड़गे जी को कह सकते हैं, कुछ थोड़ी बहुत चर्चा उनकी हुई। इनके अलावा मुझे कोई प्रधानमंत्री के पद के लिए चर्चा में आने वाला कोई लगता नहीं।
चलिए, हम तो 3 पकड़ लेते हैं फिलहाल के लिए, <laughs> Narendra Modi, Rahul Gandhi जी और ममता बनर्जी, जैसे आपने कहा, और 3 ही गुण ले लेते हैं Ram जी के स्मरण के साथ में। तो एक तो जो त्याग का भाव है Ram जी के चरित्र के साथ जुड़ा हुआ, अगर आप उसको लेकर अंक देना शुरू करेंगे तो 10 में से कितने कितने अंक देंगे इन तीनों को?
<laughs> आप देखो, एक बहुत बड़ी विचित्र चीज है, मोदी ने विवाह किया लेकिन विवाह नहीं किया बराबर है। Rahul Gandhi ने भी विवाह नहीं किया, ममता बनर्जी ने भी विवाह नहीं किया, तीनों सिंगल है।
जी, जी।
ठीक है, तीनों जो है, आप जहां तक ममता बनर्जी है वो हंड्रेड परसेंट राजनीति में है, ट्वेंटी फोर सेवन। मोदी है ट्वेंटी फोर सेवन, Rahul Gandhi कहते हैं ट्वेंटी फोर सेवन नहीं है, ठीक है, थोड़ा बहुत जाते हैं आते हैं, कभी रहते हैं कभी नहीं रहते हैं, फिर भी वो कोशिश कर रहे हैं अपनी यात्राओं के साथ में अभी अपनी छवि को बदलने की कि नहीं मैं भी एक सक्रिय राजनेता हूं, ठीक है। जहां तक Ram जी की बात लेकर के हम आ, तो अगर किसी ने नारा दिया सबका साथ सबका विश्वास सबका प्रयास, वो तो मोदी जी ने दिया है।
त्याग का गुण, सबका विकास, हम्म।
और उनकी जितनी भी गवर्नेंस के जितने भी कार्यक्रम हैं उन सबको बेनिफिट मिला है और उन्होंने किसी भी समाज को छोड़ा नहीं। मुस्लिम समाज में ट्रिपल तलाक की प्रॉब्लम थी औरतों की, उनको किया। हज में जो लोग जाते हैं उनकी सब्सिडी को बढ़ाया। और तो और जो लोग बहुत नहीं बोल रहे हैं, हज में जाने के लिए सऊदी अरब में बात करके लिए करने के लिए अकेली औरतों को जाने की परमिशन दिलवाई है। अभी तक अकेली औरतें हज में नहीं जा सकती थी, कोई पुरुष साथ में होना चाहिए था, वो परमिशन दिलवाई। और किसने दिलवाई? वो स्मृति ईरानी थी, वो है माइनॉरिटी में, ठीक है ना।
जी, जी।
तो मुस्लिमों के लिए भी काम हुआ है। और जो जो सारे बाकी के जो राज समाज के हैं, चाहे आयुष्मान हो, चाहे गैस हो, चाहे <clears throat> अन्न की हो, वो सारे तो सभी को मिल रहे हैं। और ज्यादा मुस्लिमों को मिल रहे हैं क्यों?
देखिए
वो पिछड़े हुए ज्यादा है तो उनको भी मिल रहा है, पूरा मिल रहा है। तो गवर्नेंस के बात जहां तक है उसमें वो, लेकिन राजनीति में हिंदू मुस्लिम वाला पॉइंट उनको उठा रहे हैं क्योंकि वो उठता ही है, क्योंकि कांग्रेस जो है वो हिंदू समझती नहीं है। उनके किसी भी घोषणा पत्र में आपको ओबीसी दिखाई देगा, शेड्यूल कास्ट दिखाई देगा, शेड्यूल ट्राइब दिखाई देगा, उच्च वर्ग दिखाई देगा, मुस्लिम दिखाई देगा, हिंदू नहीं दिखाई देगा। हिंदू की जगह सारी जातियां दिखाई देती हैं, लेकिन मुस्लिमों में पसमंदा या कुरैशी या जो अशरफ है नहीं दिखाई देते हैं उनको।
ये तो देखिए, मैं अपने सवाल की तरफ फिर से ला रहा हूँ। अगर त्याग की दृष्टि से आपको अंक देने हैं 10 में से, तो मोदी जी को कितने देंगे, ममता जी को कितने देंगे, राहुल जी को कितने देंगे?
दस में से नौ मोदी जी को दूंगा।
अच्छा।
क्यों एक की गुंजाइश रखनी चाहिए कि कहीं तो आदमी बढ़ बढ़ने की गुंजाइश होनी चाहिए। दस में से सात ममता जी को दूंगा कि वो पूरी राजनीति जो वो कहती हैं उसके हिसाब से अपनी राजनीति करती हैं, और उसकी राजनीति से हम संबंध रखें ना रखें वो अलग बात है, लेकिन वो पूर्ण राजनीति है।
सहमत।
और Rahul Gandhi को पांच दूंगा, फिफ्टी फिफ्टी।
चलिए, तो त्याग में 9 7 5 के अंक लेकर हमारे तीनों नेता आगे बढ़ रहे हैं। और अगला जो गुण है जिसके बारे में मैं आपको इन तीनों को अंक देने के लिए कह रहा हूं, वो शब्द जो मर्यादा पुरुषोत्तम है, तो मर्यादा किसके चरित्र में, आचरण में कितने अंकों की आपको दिखाई देती है? मोदी जी के, ममता जी के और राहुल जी के।
ये बड़ा मुश्किल सवाल है, ये नहीं कर सकते क्योंकि जिस पेडेस्टल पे Ram हैं उस पेडल
नहीं, नहीं, वो वो तो आदर्श में है। अंक
वो आदर्श है ना, तो उस आदर्श के सामने अगर किसी को दो के भी अंक अंक मैंने दो भी दिए, तीन भी दिए, तो भी वो बहुत, वो भी नहीं दे सकते, वो गैप इतना हो जाता है।
अच्छा, तो ऐसा ऐसा करिए कि Ram जी तो सिर्फ हमने आदर्श के रूप में रखा है, आपको सिर्फ इन तीनों को अंक देने हैं अ, मर्यादा की दृष्टि से Ram जी आपके मन में रखिए, लेकिन हाँ, अंक इनको स्वतंत्र रूप से दे दीजिए।
नहीं, अब मर्यादा की दृष्टि से रखें तो मर्यादा के क्या मापदंड हम लेते हैं? मर्यादा कहना एक आसान है, मर्यादा के क्या मापदंड लेते हैं?
मर्यादा के मापदंड में एक जो पारस्परिक व्यवहार में सम्मान देने का भाव है वो भी आएगा और शालीनता, शिष्टता आचरण में, फिर ईमानदारी, निष्ठा, ये सब भी आएंगे। अन्य बातें भी जो आपको लगे कि किस प्रकार से व्यवहार रहता है, शालीनता कितनी रहती है, शिष्टता कितनी रहती है, भाषा।
देखिए, जहां तक भाषा की बात मैं पिछले बार में भी कह चुका हूं कि संसदीय भाषा की तो परिभाषा बदल गई,
जी। जी।
ठीक है, अब उस स्तर में सब बराबर हैं।
अच्छा, तो ये आपका जो कहना है
ये मे, मेरे मे, मेरे हिसाब से, क्योंकि जब चुनाव में जो इस तरह तरीके से देखा जा रहा है, क्योंकि इसलिए मैं ये इसके में कोई नंबर देने की व्यवस्था, क्योंकि मर्यादा, मैं मर्यादा पुरुषोत्तम नाम की जो मर्यादा लेके चलता हूं, तो उनके नजदीक में आज कोई भी नहीं है, तो उसमें मैं अंक नहीं देना चाहूंगा किसी को भी।
हम्म।
पर मैं ये कह सकता हूं कि किन्होंने राजधर्म का पालन ज्यादा अच्छी तरह से किया, वो डेफिनेटली मोदी is number one, क्योंकि उनके राज्य में कोई भी ऐसा कार्य नहीं हुआ गवर्नेंस में जो धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, पुरुष स्त्री के आधार पर उन्होंने कुछ उसमें फर्क किया हो।
हम्म।
लेकिन ममता जी के यहाँ होता है,
काफी होता है।
मुस्लिमों के लिए अलग है, हिंदुओं के लिए अलग है, और दिखाई देता है, ये मेरे कहने की जरूरत नहीं है, ये सब देख देख रहे हैं वहां पर। और राहुल जी का तो कह ही नहीं सकते, उन्होंने आज तक कोई पद ही नहीं संभाला, तो राहुल जी तो में आते ही नहीं है, क्योंकि ना कभी वो मंत्री रहे, ना कभी यहां तक कि विपक्ष नेता भी नहीं रहे। भाई जब कांग्रेस पार्टी विपक्ष में है तो कम से कम विपक्ष, अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री के बनने के पहले विपक्ष नेता थे, आडवाणी विपक्ष नेता थे, तो वो तो विपक्ष नेता भी नहीं रहे। तो अब जब उन्होंने कोई ऐसा भार संभाला ही नहीं, तो उनका परीक्षण कैसे करें हम कि वो क्या करेंगे?
तो सबको साथ लेकर चलने वाला जो एक गुण है, उस दृष्टि से यदि आप इन तीनों को अंक देना चाहें, क्योंकि नेतृत्व की दृष्टि से अलग अलग विचार वाले लोगों को साथ लेकर चलने वाला जो भाव है, वो भी महत्व रखता है।
हम्म। हाँ, महत्व रखता है साथ लेने का, लेकिन साथ लेने के लिए एक तरफा नहीं हो सकता। कोई साथ चलने के लिए तैयार होना चाहिए।
वो किसके साथ चलना चाहिए?
तो जब जब राजनीति में शत्रुता इतनी बढ़ गई है, मतभेद की जगह पे मनभेद हो गए हैं और शत्रु भाव आ गया है और वो सामने परिलक्षित है, तो पार्टियों के साथ चलने की व्यवस्था तो है ही नहीं। लेकिन जनता के साथ चलने की जो है, एक जन भावना के साथ में चलने की, वो तो हम मोदी जी के बारे में कह ही सकते हैं और मैंने कहा भी है। लेकिन पार्टी को साथ लेने की कितना भी कोशिश करो आप, अगर कोई साथ में चलने को तैयार ही नहीं हो तो फिर कैसे चलेंगे?
अंक दे दीजिए।
जहां तक उनकी इच्छा की बात करते हैं, जो उन्होंने किया है, तो उन्होंने, आप देखिए उनके आते ही वो पाकिस्तान को साथ लेने की कोशिश की उन्होंने। कहते हैं बिना इनविटेशन के वो नवाज शरीफ की वहां पर उनके परिवार की शादी में पहुंच गए बीच में से। चाइना में जिनपिंग को कितनी बार बुलाया, खुद कितनी बार गए। तो ये जो हमारे शत्रु देश हैं, जो पूरे शत्रुता का भाव रखते हैं, उनके साथ भी वो साथ रखने की भावना रखते हैं। तो वो ऐसा नहीं है कि वो उनके अगर विपक्ष के उनके साथ चलना चाहे तो साथ नहीं रहना चाहेंगे, ऐसा नहीं है। उसको साथ लेके चलेंगे, पर आप वो साथ रहेंगे ही नहीं तो आप रहना ही नहीं चाहते हैं। और Election को छोड़ दें, Election में माना आप व्यक्तिगत आक्षेप करें, कुछ भी करें, Election के अलावा आप हर समय उन पे व्यक्तिगत आक्षेप करें, आप चोर हैं, और संसद में भी बोलें, बाहर भी बोलें, इस तरीके की भाषा का प्रयोग करें, या आप कहिए कि आप हत्यारे, क्या नहीं, मतलब मैं तो किसी में जाना नहीं चाहता, जो भी है, जो जो
आप सब जगह चले गए हैं, आप नहीं जाना चाहते, लेकिन आप सब जगह चले गए, बाकी क्या छोड़ा आपने?
लेकिन
अब मुझे सवाल पे आइए वापस, अंक दे
तो मैं ये कह रहा हूं कि जो लोग ऐसा कहें उनके साथ में कैसे चलें?
यूं, अच्छा, अच्छा, क्लाइमेक्स आपका ये था। चलिए अंक पर आइए, अंक कितने देंगे आप सबको साथ लेने की?
ये अंक देना की, अंक, अंक देने की कोई बात नहीं है। ये अपने हम उस स्थिति में नहीं हैं अशोक जी कि हम उन लोगों को अंक दे सके और हम राजनीति का एबीसीडी भी नहीं जानते उनके मुकाबले में। आप और हम तो एक बात कर रहे हैं एक मतदाता के भाव से।
इसीलिए तो ये देखिए आप, आप अपने आप को देखिए, आप अपने आप को बहुत गंभीरता से ले रहे हैं, ऐसा बात नहीं है। हमने पहले भी कहा कि ये राजनीतिक गपशप है, इसमें ना तो आप ज्ञानी है ना मैं ज्ञानी हूँ, सुनने वाले ज्ञानी हो सकते हैं, पर फिर भी ये जो गपशप के समय अनुकूल है, क्योंकि इस दृष्टि से हम Bharat की राजनीति की तरफ देखते हैं। जिस समय
अच्छा, आप कितने अंक देते हैं?
मैं आ, मैं राहुल जी को 3 दूँगा, क्योंकि बहुत लोग निकल गए, फिर भी मैं इससे कम देना नहीं चाहता हूँ।
हाँ।
ममता जी के बारे में बहुत कम जानता हूँ, फिर भी मैं उनको 4 दे दूँ <chuckles> 4 दे दूँगा और मैं मोदी जी को 8 दूँगा। ऐसा। और मोदी जी के नंबर काटने के पीछे कारण ये है कि बहुत लोगों से ऐसे सुनने में आता है कि वो औरों को साथ लेकर चलने के समय में उनको उतना सुनते नहीं। अब इसके बारे में मैं व्यक्तिगत रूप से तो नहीं जानता हूँ, लेकिन उनका जो एक उनका छवि इस प्रकार की बनी हुई है कि वो अ, और अमित शाह जो हैं वही सब कुछ निर्णय ले रहे हैं, इस प्रकार की छवि मुझे पता नहीं। पर ये अब मैं समापन करना चाह रहा हूँ, उसके पहले अभी एक बहुत अधिक
तो मैं यहाँ एक बात कहूँगा
जी।
अगर 400 से पार जाते हैं, तो मोदी जी के 10 में से 10 हैं।
जी। ठीक है, ठीक है।
ठीक है।
ठीक है।
अगर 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 350 तक जाते हैं, तो 10 में से 8 है।
ठीक है।
और 300 पहले वाले 300 ही रहते हैं, तो 10 में से 7 है।
हुँ।
तो ये पैमाना है, अब मतदाताओं को मालूम है वो कितने अंक देने हैं उनको।
चलिए तो ये तो बात आपकी इतनी तगड़ी है कि इससे तो कोई दो राय हो नहीं सकती है और समय अ, कह रहा है कि विदा ले ली जाए। अ, ये इस प्रकार जोधपुर से आप और मैं आते हैं तो इसको एक राजनीतिक हथाई करना कहते हैं। तो हम इस प्रकार की हथाई करते रहेंगे, उसमें हमारा ज्ञानी होना आवश्यक नहीं है, पर हमारा उसमें रस लेने का जो भाव है, वो आवश्यक है। तो उस रस को लेते हुए समापन मैं करूँगा ये उसका नाम भी आ रहा है, मैं चाहता तो नहीं लेकिन ध्रुव राठी एक और उसका वीडियो आ गया खतरा करके कि Bharat के जो प्रजातांत्रिक स्वरूप को बड़ा खतरा है और इसमें एक आपको पता है कि सूरत में जो पहला वाला चुनाव निर्विरोध निर्वाचित हो गए हैं भारतीय जनता पार्टी के, उसके पीछे की अंतरकथा आपको पता हो तो मैं संक्षेप में बता दूँ कि वो कांग्रेस वाले जो प्रत्याशी थे, उनके लिए जो नामांकन पत्र में हस्ताक्षर करने वाले थे, उन्होंने ही मना कर दिया कि नहीं हमारे नहीं है, तो ऐसा करके उनका नामांकन पत्र खारिज हो गया और बाकी के लोगों ने अपने नाम वापस ले लिए, तो जो बीजेपी के प्रत्याशी थे वो जीत गए, तो बीजेपी का एक एमपी तो ऑलरेडी बन बन गया है वैसे।
हुँ, हुँ, हुँ। आप बताइए। ऑलरेडी हो गया। हाँ।
पर उस बात को भी लेके अ, राहुल जी ने भी कहा और भी लोग कह रहे हैं भाई ये एक संकेत है कि कैसे भारतीय जनता पार्टी तानाशाही अ, ही की तरफ बढ़ रही है।
इसमें तानाशाही कहाँ से आती है?
आप अ, कहाँ से आती है उसमें मैं तो नहीं बता सकता हूँ, <laughs> लेकिन लोग ऐसा मानते हैं कि वो जोड़-तोड़ कर रहे हैं ऐसा।
मुझे तो ऐसा लगता है कि जो कांग्रेस के जो अ, नेता थे, उनको वो क पार्टी को मना नहीं कर पा रहे थे कि मैं क्योंकि उनको मालूम है हारने तो वाला हूँ मैं, अच्छी तरह से।
हाँ।
पिछली बार 60% वोट आए थे सूरत में उन्हीं के तो बीजेपी के।
और शायद वो बीजेपी में शामिल हो रहे हैं या हो गए या समथिंग लाइक
नहीं, तो उनको लगता था हारने तो वाला हूँ मैं, तो मैं क्यों अपना पैसा और समय खराब करूँ? तो उन्होंने कुछ कमी छोड़ दी होगी अपने मत अ अ, उसमें प्रपोज़ल में।
संभव है। और और इसकी संभावना और अधिक इसलिए लगती है क्योंकि साइन करने वाले उनके एक ब्रदर इन लॉ थे, उनके एक पार्टनर थे और भी कोई इस प्रकार के संबंधी थे।
हाँ।
तो बहरहाल बहुत सारी कथाएँ आएँगी अभी, पर मुख्य बात यह है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi चुनावी मोड में कई रस्में बातें करते थे और अब बहुत खुलकर बातें हो रही हैं। मुझे लगता है वो प्रजातंत्र में चुनावी उत्सव जब चल रहा होता है तो उसका एक लाभ होता है, उसमें थोड़ा बहुत मनोरंजन जैसा भी हो रहा होता है, एक दूसरे के ऊपर क्या आक्षेप लगा रहे हैं किस प्रकार के। तो चलते चलते आप कुछ और बात जोड़ना चाहें तो वो अवसर आप बिल्कुल उसका लाभ लें, फिर हम विदा लेते हैं।
मैं मुझे तो अभी व्हाट्सएप पे हमने एक देखा था, आपके साथ मैंने शेयर भी किया कि वेल्थ रि डिस्ट्रीब्यूट होगा तो क्या होगा?
जी।
अगर आपके पास वो वीडियो तो आप वो शेयर कर सकते हैं?
मुझे लगता है कि ये थोड़ा विलंब हो गया है उसके लिए, हमें पहले तैयारी करनी चाहिए थी।
अच्छा।
जी जी। तो फिलहाल के लिए विदाई विदाई करना पड़ेगा। उन्होंने उसी बात को बहुत अच्छे से बताया कि वही अंक कोई कम तेज कर दें ऐसा कुछ। पर ये जो एक क्रम है राजनीति का जो स्वरूप है उस पर किसी भी रूप में हो राजेंद्र जी, Ram जी की जो चर्चा है वो बनी हुई है, तो वो मुझे लगता है Bharat के लिए कल्याणकारी है। और
नहीं, सबसे बड़ी बात ये है, ऐसा कहते हैं, Ram का नाम चाहे शत्रुता के भाव से लो, चाहे प्रेम से लो, चाहे ईर्ष्या के भाव से लो, जो भी Ram का नाम लेता है, उसका भला होता है। तो अपोज़िशन भी अगर Ram का नाम ले रही है, तो उसका भी भला ही होगा।
इस बात से मुझे
Ram का नाम तो लेना ही चाहिए, किसी भाव से ले।
हाँ, तो इससे मैं आपको आपके साथ याद करूँ कि जब रावण चाहता था सीता जी को अपना लें और वो आ, हो नहीं पा रहा था, तो उसको ये सुझाव दिया, किसने दिया था वो शायद आपको पता हो, पर उसने कहा कि तुम तो रूप बदल लेते हो तो Ram जी का रूप लेकर ही क्यों नहीं चले जाते।
हाँ।
तो उसने कहा उसके लिए मैं जिसका रूप लेता हूँ मुझे उसका ध्यान धरना होता है, और जब मैं वो ध्यान धरता हूँ तो मेरे अंदर पूरी पावनता आ जाती है, मेरे अंदर कोई वो बात आती नहीं।
तो वो बात कह ही नहीं सकता मैं।
तो ये इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि Ram जी का नाम है तो सबका कल्याण होगा। और मुझे लगता है Bharat की राजनीति में Ram जी का जो एक प्रभाव है, वो एक जो असर है, वो बना रहे। और इसी बात के साथ में पुनः आपका धन्यवाद है। और ये कहते हुए कि आपको अगर ये बातचीत ठीक लग गई हो लग गई हो, अब तक आप हमारे साथ हैं तो लाइक, शेयर और कमेंट इत्यादि करके हमारा उत्साह बढ़ाएँ। और राजेंद्र जी आपका बहुत सारा आभार है, क्योंकि ये जो
बहुत-बहुत धन्यवाद अशोक जी, आपके साथ हताई करके बहुत अच्छा लगा।
<laughs> चलिए।
<laughs> और आपके सभी दर्शकों को नमस्कार और
तो जय हिंद, जय श्री राम।
जय श्री राम।